कांच की सुंदर सुंदर चीज़ों को देखकर हर किसी का मन खुश हो जाता है। हम सभी अपने घरों में कांच की बनी हुई क्रॉकरीज, फ्लावर वास आदि का उपयोग करते हैं। इसके अलावा घर को सजाने के लिए बहुत सी चीज़ें होती हैं जो कि कांच की बनी होती हैं। इसके साथ ही साथ घरों में खिड़की, दरवाजे, पार्टीशंस आजकल बहुत सुंदर सुंदर घरों को सजाने या घर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। आप जानते हैं ये कांच होता क्या है और बनाया किस तरह से जाता है? चलिए जानते हैं कि वास्तव में ये कांच रासायनिक रूप से क्या है और इन्हें किस तरह से बनाया जाता है। यदि हम कांच की बात करें तो कांच वास्तव में सिलिका तथा कुछ धातु सिलिकेटों जैसे कि sodium silicate, potassium silicate, barium silicate या फिर जिंक सिलिकेट, इन सभी का मिश्रण होता है। यदि हम कांच के गुणों की बात करें तो आपने देखा है कांच हमें ऊपर से देखकर तो काफ़ी कठोर दिखाई देता है, लेकिन वास्तव में यह एक अक्रिस्टलीय ठोस है जिसमें भंगुरता पाई जाती है। यानी कि इसमें यदि हम वार करते हैं, इस पर दबाव डालते हैं तो यह छोटे-छोटे टुकड़ों या बारीक पाउडर में टूट जाता है। आप जानते हैं कि कांच पारदर्शी होता है, यानी कि इससे एक तरफ दूसरी तरफ की वस्तुओं को देखा जा सकता है, लेकिन वास्तव में यह जो कांच है यह एक आभासी ठोस है, या दूसरे शब्दों में हम इसे अतिशीतित द्रव कह सकते हैं, यानी कि इसमें द्रव की तरह ही बहने का गुण पाया जाता है। यदि हम बहुत पुराने घरों की खिड़कियों में लगे हुए कांच को देखें और उन्हें देखा जाए तो उसमें समझ में आता है कि जो ऊपरी भाग होता है वो पतला होता है और नीचे का जो भाग होता है कांच वो काफ़ी मोटा हो गया होता है। यो दर्शाता है कि विभिन्न ताप पड़ने के या गर्मी की वजह से ये जो कांच है वो धीरे-धीरे नीचे की तरफ बह रहा था, यानी कि जो कांच है वो अक्रिस्टलीय ठोस या आभासी ठोस का एक उदाहरण है जिसमें कि बहने का गुण पाया जाता है और इसीलिए कांच को शीतित द्रव के रूप में जाना जाता है। आइए अब हम जानते हैं कि कांच रासायनिक रूप से क्या होता है। यदि हम कांच का सामान्य सूत्र लिखें तो इस तरह से लिखा जाएगा X R two O Y M O six S I O two, जहां पर ये जो आर है वह कोई भी एक, एक संयोजी धातु जैसे कि सोडियम, पोटेशियम आदि हो सकती हैं, जबकि एम जो है वह एक द्विसंयोजी धातु है जैसे कि यहाँ पर बेरियम, कैल्शियम, लेड या फिर जिंक हो सकते हैं। और यहाँ पर ये जो आप आर के पहले एक्स और एम के पहले वाई देख रहे हैं, ये इनकी संख्या को दर्शाते हैं। तो इस तरह से कांच का एक सामान्य सूत्र दिया जा सकता है।
आइए अब हम जानते हैं कि कांच का उत्पादन किस तरह से करते हैं, इसमें कौन-कौन से कच्चे माल, कच्ची सामग्री की आवश्यकता होती है। तो जैसे कि मैंने बताया कि कांच मुख्य रूप से सिलिका और धातु सिलिकेटों का मिश्रण होता है, यानी कि इसमें जो मुख्य भाग है वह सिलिका होता है और जिसकी पूर्ति हम रेत से करते हैं, यानी कि हम इसमें रेत का इस्तेमाल करते हैं जिससे हमें काफ़ी मात्रा में सिलिका SiO2 प्राप्त हो जाती है। इसके बाद हमने देखा कि इसमें एक, एक संयोजी धातु है और एक संयोजी धातु यानी कि सोडियम या पोटेशियम प्राप्त करने के लिए हम इनके कार्बोनेटों का उपयोग करते हैं। यानी कि यदि हमें सोडियम चाहिए तो हम सोडियम कार्बोनेट का उपयोग करते हैं, या फिर हम सोडियम, अ, सल्फेट का उपयोग, जिसे हम साल्ट केक कहते हैं, उसका उपयोग भी कर सकते हैं, जिसमें कि कुछ मात्रा कार्बन की मिश्रित होती है। अ, इसके अलावा हम पोटेशियम के लिए पोटेशियम कार्बोनेट का उपयोग कर सकते हैं। फिर इसके बाद एक इसमें आपने देखा सामान्य सूत्र में एक धातु द्विसंयोजी होती है। तो द्विसंयोजी धातु के लिए जैसे कि कैल्शियम है तो उसके लिए सबसे, अ, उप-, सरलता से उपलब्ध होने वाला कंपाउंड है चू-, अ, चूना, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम प्राप्त करने के लिए हम कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग करते हैं। इसके अलावा यदि हमें लेड की आवश्यकता है तो उसके लिए लिथार्ज यानी कि PbO का उपयोग करेंगे, या फिर हम इसके लिए सिंदूर यानी कि Pb3O4 का भी उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने मुख्य कंटेंट यानी कि सिलिका और एक संयोजी तथा द्विसंयोजी धातु प्राप्त करने के लिए इन कच्चे मालों का, अ, उपयोग करते हैं। इसके अलावा इसमें और भी कुछ सामग्री डाली जाती है। अ, इस तरह से जो इनका मिश्रण प्राप्त होता है वह बहुत अ, साफ या शुद्ध नहीं होता है, यानी कि इन्हें विरंजित करने की, कलरलेस करने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि आपने देखा होगा कांच कितना चमकदार और एकदम रंगहीन होता है, बिल्कुल इसमें, अ, पारदर्शी होता है। तो इस तरह से कांच बनाने के लिए हमें पहले इन पदार्थों के जो मटमैले रंग होते हैं उसको दूर करने, विरंजित करने की भी आवश्यकता होती है। तो इसके लिए कुछ ऑक्सीकारक पदार्थों का उपयोग किया जाता है, जैसे कि, अ, इसमें हम मैग्नीज का ऑक्साइड MnO2 ले सकते हैं, या फिर पोटेशियम नाइट्रेट ले सकते हैं, या फिर सोडियम नाइट्रेट का उपयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से ऑक्सीकारक पदार्थों का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसमें कुछ कांच के टुकड़े डाले जाते हैं जो कि फ्लक्स यानी कि गालक का काम करते हैं और इन्हें कहा जाता है कलेट। जो भी, अ, कांच की पहले से बनी हुई टूटी सामग्री होती है उन सबको इसके साथ डाल दिया जाता है, जिसे कि हम कलेट कहते हैं।
और इस तरह से इन सभी सामग्री से यदि हमें, क्योंकि हमने यहाँ पर मान लीजिए एक संयोजी धातु के रूप में सोडियम और द्विसंयोजी धातु के रूप में कैल्शियम के कार्बोनेट को लिया है, तो इस तरह से जो हमारा एक पारदर्शी सिंपल कांच तैयार होगा उसे हम सोडा लाइम कांच कहते हैं, जो कि रंगहीन होगा। लेकिन आपने देखा है कि आजकल विभिन्न सुंदर सुंदर रंगों के कांच बनाए जाते हैं जिनका सजावट में उपयोग किया जाता है। तो इनको रंगीन बनाने के लिए या अलग-अलग रंग के कांच उत्पन्न करने के लिए ये जो बेसिक सामग्री है या जो मूल सामग्री है उसमें कुछ अन्य कंपाउंड मिलाए जाते हैं। तो आइए देखते हैं वो कौन-कौन से कंपाउंड है और कौन-कौन सा रंग देने के लिए इन्हें मिलाया जाता है। तो सबसे पहले हम देखें कि यदि हमें कांच को हरा रंग देना होता है तो उसके लिए हम क्रोमियम के ऑक्साइड यानी कि C R two O three का उपयोग करते हैं। इसके अलावा यदि हमें पीला रंग देना होता है तो हम यहाँ पर कैडमियम के सल्फाइड का उपयोग करते हैं। यदि लाल रंग देना होता है तो क्यूप्रिक ऑक्साइड यानी कि सी यू ओ का उपयोग किया जाता है। यदि बैंगनी रंग देना होता है तो मैग्नीज के ऑक्साइड यानी कि एम एन ओ टू का उपयोग करते हैं। और यदि, यदि हमें कांच को नीला रंग देना होता है तो हम यहाँ पर कोबाल्ट के ऑक्साइड यानी कि सी यू सी ओ ओ या फिर सी ओ थ्री ओ फोर का उपयोग करते हैं। तो इस तरह से जिस रंग के कांच को हमें बनाना होता है उससे संबंधित यौगिक भी उसमें मिला दिया जाता है। आइए आप दे, देखते हैं कि इन सभी प्रारंभिक सामग्री का उपयोग करके कांच किस विधि से बनाया जाता है। इसके लिए एक विशेष भट्टी का उपयोग करते हैं और इस भट्टी को कहा जाता है टैंक भट्टी। आप देख सकते हैं ये इसकी अंदरूनी संरचना आपको दिखाई दे रही है, जिसमें एक गोलाकार भट्टी होती है जिसके मध्य में एक बड़ा टैंक रखा हुआ होता है। अब इसमें अंदर की तरफ से ईंधन प्रवाहित किया जाता है तथा बाहर की तरफ से इसमें वायु प्रवाहित करने के लिए स्थान होता है। और जैसे ही ये ईंधन गैस तथा वायु आपस में ऊपर मिलते हैं, यहाँ पर ये ज्वलनशील होने की वजह से जलते हैं और उच्च ताप उत्पन्न करते हैं। इस भट्टी का ताप लगभग 1400 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो इस तरह से ये जो टैंक दिखाई दे रहा है उसमें सबसे पहले मान लीजिए हमें जिस प्रकार का कांच बनाना होता है, मान लीजिए हमें सोडा लाइम कांच बनाना है, तो उसके लिए सभी आवश्यक सामग्री, जैसे कि हम यहाँ पर लेंगे सोडियम के लिए सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम के लिए कैल्शियम कार्बोनेट, अधिक मात्रा में सिलिका, सिलिका की मात्रा अधिक ली जाती है, और इसके अलावा इसमें डाले जाएंगे कलेट।
इन सभी को बारीक घूर्णी भट्टी में काफ़ी बारीक पीस लिया जाता है और पीसने के बाद इन सभी को इस टैंक में डाल दिया जाता है। ये मिश्रित जो बारीक पाउडर बनकर तैयार होता है उसे बैच कहते हैं और इस बैच को हम टैंक में, जो टैंक भट्टी का टैंक है उसमें डाल देते हैं और उच्च ताप पर इसे गर्म करने दिया जाता है। जब ये उच्च ताप पर गर्म होते हैं, क्योंकि भट्टी का तापमान लगभग 1400 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है, यहाँ पर सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका इनकी आपस में क्रिया होती है। जैसे कि सोडियम कार्बोनेट जब इसकी सिलिका के साथ क्रिया होती है तो सोडियम सिलिकेट बन जाता है, यानी कि N A two C O three sodium carbonate जब इसकी सिलिका एस I O two से क्रिया होती है तो सोडियम सिलिकेट यानी कि N A two S I O three बन जाता है, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाती है। इसी तरह से जब इसकी कैल्शियम कार्बोनेट के साथ क्रिया होती है तो कैल्शियम कार्बोनेट की क्रिया होने के फलस्वरूप यहाँ पर कैल्शियम सिलिकेट यानी कि C A S I O three बनता है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है। अब इस तरह से बने जो सोडियम सिलिकेट और कैल्शियम सिलिकेट हैं, यह सिलिका की अतिरिक्त मात्रा से फिर से क्रिया करते हैं और इस तरह से सोडियम सिलिकेट, कैल्शियम सिलिकेट तथा अधिक मात्रा में सिलिका इनकी आपस में फिर से क्रिया होती है और इस तरह से ये एक मिश्रित कंपाउंड बनाते हैं जिसका सूत्र होगा N A two O C A O six S I O two, जिसे हम कांच कहते हैं। तो इस तरह से हमारा सिंपल सोडा लाइम कांच जो कि रंगहीन होता है प्राप्त हो जाता है। यदि हमें इसमें कलर की आवश्यकता होती है तो हम पहले ही जो बैच होता है उसमें उस कंपाउंड को मिला देते हैं, जिससे कि हमें उस कलर का कांच प्राप्त होता है। अब चूंकि ये टैंक भट्टी से निकला हुआ कांच है और इसका तापमान लगभग 1400 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो ये जो कांच है वह पिघली हुई अवस्था में हमें प्राप्त होता है। अब इसे पिघली हुई अवस्था में ही विभिन्न सुंदर आकृतियों के सांचों में डालकर उन्हें विशेष या सुंदर आकृतियां दे दी जाती हैं और इस तरह से जो सांचों में डालने के पश्चात फिर इन्हें ठंडा किया जाता है। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो भी सांचे में पिघले हुए कांच को डालते हैं और क्योंकि ये बहुत उच्च ताप पर होता है और इसे तुरंत या सीधे नॉर्मल टेम्परेचर या रूम टेम्परेचर पर नहीं लाया जाता, क्योंकि अति उच्च ताप से जब एकदम निम्न ताप पर तुरंत ले आते हैं, तत्काल ले आते हैं, तो जो बनती हुई सामग्री है वो क्रैक हो जाती है, टूट जाती है। इसके लिए विशेष विधि का उपयोग किया जाता है। इसमें जो भी सामग्री होती है उसे एक विशेष कक्ष में रखा जाता है और इसे तापानुशीलन कक्ष कहते हैं, जहां पर इस उच्च ताप से धीरे-धीरे निम्न ताप में लाया जाता है और इस तरह से जो सामग्री या जो सामान बनकर तैयार हो रहा है, वस्तुएं बनकर तैयार होती हैं, वह धीरे-धीरे ठंडी होती हैं, रूम टेम्परेचर तक पहुंचती हैं और काफ़ी कठोर और मजबूत हो जाती हैं। तो इस तरह से ये जो प्रक्रिया है उसे हम तापानुशीलन कहते हैं। इस तरह से हमारी कांच की विभिन्न वस्तुएं तैयार होती हैं। आइए कांच निर्माण की पूरी प्रक्रिया को एक फ्लो चार्ट के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं सबसे पहले हमारा है रॉ मटेरियल। ये देखिए, हमें यदि सोडा लाइम कांच बनाना है तो इसके लिए हम सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट इसमें मिलाते हैं, कलेट और अधिक मात्रा में सिलिका लेते हैं। ये सभी सामग्री बैच कहलाती है। इसे बारीक पीस लिया जाता है और पीसने के बाद इसे टैंक भट्टी में डाल दिया जाता है। टैंक भट्टी जिसका तापमान लगभग 1400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस टैंक भट्टी में इनके बीच क्रिया होती है जिससे कि कैल्शियम और सोडियम के सिलिकेट्स बनते हैं तथा अंत में हमें पिघला हुआ कांच प्राप्त होता है। और इस तरह से इस पिघले हुए कांच को फिर विभिन्न आकृतियों के बने सांचों में डाल दिया जाता है और उसका फिर तापानुशीलन किया जाता है, यानी कि उसे धीरे-धीरे ठंडा किया जाता है और इस तरह से हमें तैयार वस्तुएं प्राप्त हो जाती हैं। तो ये है कांच और उससे के बनाने की विधि। अब हम एक ऐसे कंपाउंड के बारे में जानने जा रहे हैं जिसका उपयोग आप दिन भर में सबसे ज़्यादा करते हैं, यानी कि साबुन और डिटर्जेंट। यदि हाथ धोने की बात हो या शरीर की सफाई की बात हो, कपड़ों की सफाई की बात हो या फिर घर की सफाई की बात हो, इसके लिए हम साबुन और डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं। आइए जानते हैं कि ये साबुन और डिटर्जेंट रासायनिक रूप से क्या होते हैं, इनमें क्या अंतर पाया जाता है। सबसे पहले जानेंगे साबुन के बारे में। साबुन वास्तव में उच्च वसीय अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम लें तो हम लिख सकते हैं जैसे कि सोडियम स्टेरेट या फिर पोटेशियम पॉमिटेट, ये सिंपल साबुन के उदाहरण हैं। यदि हम इनकी संरचना देखें, जैसे कि उदाहरण हम लेते हैं सोडियम स्टीयरेट का। सोडियम स्टीयरेट इसका जो सूत्र होता है वह है C seventeen S thirty five C O O N A. ये है सोडियम स्टीयरेट। आप देख सकते हैं कि इसमें एक भाग कार्बनिक भाग है, यानी कि C seventeen S thirty five C O O, ये कार्बनिक भाग है, या जो हम कह सकते हैं ये एक हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न है और कार्बोक्सिलिक अम्ल है।
ये कार्बोक्सिलिक अम्ल जो कि जिसे हम वसीय अम्ल कहते हैं क्योंकि ये प्रायः तेलों से हमें प्राप्त होते हैं। और साथ ही में आप देख रहे हैं इसमें एक सोडियम धातु उपस्थित है। तो इस तरह से ये उच्च वसीय अम्लों यानी कि लंबी कार्बन श्रृंखला वाले वसीय अम्लों या कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो सोडियम स्टीयरेट है यह उच्च वसीय अम्लों यानी कि सत्रह कार्बन वाले एक कार्बोक्सिलिक अम्ल का सोडियम लवण होता है। और साथ ही साथ ये जो वास्तव में बनाए कैसे जाते हैं, ये तो साबुन बनाने के लिए यहाँ पर वसी अम्ल के लिए हम यहाँ पर ऑयल या तेल का उपयोग करते हैं और साथ में उसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि क्षार डाला जाता है। और इसका जल अपघटन जब हम करते हैं यानी कि दोनों के मिश्रण को उच्च ताप पर जब हम गर्म करते हैं तो यहाँ पर हमें साबुन है वह अवक्षेपित हो जाती है और इस तरह से साबुन तैयार की जाती है। खासकर जो ग्लिसरीन सोप होते हैं या जो पारदर्शी सोप होते हैं उनका उपयोग बनाने के लिए ग्लिसरीन का उपयोग किया जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर साबुन तैयार किए जाते हैं। अब आप जान, आइए जानते हैं कि साबुन की प्रक्षालन प्रक्रिया किस तरह से होती है, यानी कि साबुन किस तरह से सफाई या स्वच्छता का कार्य करता है। आपने देखा होगा कि यदि हम हाथ में हमारे चिकनाई या तेल लगा होता है और उसे हम पानी से साफ करते हैं तो चिकनाई नहीं हटती है, दूर नहीं होती, हमारा हाथ अच्छी तरह से साफ नहीं होता है। लेकिन यदि हम वहाँ पर थोड़ी सा सोप या साबुन का उपयोग करते हैं तो चिकनाई आसानी से निकल जाती है। इसे हम एक क्रियाकलाप के द्वारा भी देखते हैं। बच्चों, आप घर में कपड़े तो धोते ही होंगे और आपने ये देखा होगा कि जब आप साबुन के साथ कपड़े धोते हो तो कपड़े बहुत अच्छे साफ होते हैं और जब आप साबुन के बिना कपड़े धोते हो तो कपड़े उतने अच्छे साफ नहीं होते। आखिर क्या करती है यह साबुन? आज इसी प्रक्रिया को जानने के लिए हम इस क्रियाकलाप करेंगे। तो इसके लिए मैंने दो परख नली लिया है, परख नली अ और ब, दोनों में मैंने समान मात्रा में मृदु जल लिया है। अब इसके बाद मैं दोनों परख नलियों में समान बूंदें तेल की डालती हूँ। दो, तीन, चार, मैंने चार बूंदें तेल डाल ली। इसी प्रकार मैं परख नली ब में भी चार बूंदें तेल की डाल देती हूँ। बच्चों, तेल इसलिए क्योंकि हमारे कपड़ों की जो मैल होती है वो भी तैली प्रकृति की होती है। इसके बाद मैं केवल परख नली अ में चार बूंदें साबुन की डालती हूँ।
अब ये दोनों परखनलियों को समान समय तक हिलाकर हम इस तरह छोड़ देते हैं। 10 मिनट के बाद हम देखेंगे कि क्या होता है। बच्चों देखिए, परखनली ब जिसमें हमने साबुन नहीं डाला था उसमें तेल की परत निकलकर ऊपर आ गई है, क्योंकि तेल पानी में अविलेय होता है। ठीक इसी प्रकार जब हम कपड़ों को बिना साबुन के धोते हैं तो तेल निकलकर बाहर नहीं आ पाता और हमारे कपड़े साफ नहीं हो पाते। दूसरी ओर परखनली अ जिसमें हमने साबुन डाला था, आप देख सकते हैं कि इसमें तेल की बूंदें अभी भी पानी में घुली हुई हैं। इसलिए बच्चों, क्योंकि आप जानते हैं साबुन लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण होते हैं। जब हम इन्हें पानी में डालते हैं तो ये अपने आयनों में टूट जाते हैं और इनका जो कार्बोक्सिलेट आयन होता है वह अपने एल्किल मूलक वाले भाग से तेल से जाकर जुड़ जाता है और एक लंब गोलाकार संरचना बना लेते हैं। इस तरह से एक कोलाइड बनता है जिसे हम मिसेल कहते हैं। और इसके बाद जैसे ही हम कपड़े को थोड़ा रगड़ते हैं और पानी में डुबाते हैं, ये सारी मैल निकलकर बाहर आ जाती है और हमारे कपड़े साफ हो जाते हैं। आइए और विस्तार से जानते हैं कि साबुन की प्रक्षालन प्रक्रिया कैसी होती है। जैसे कि हमने बताया कि जो साबुन होते हैं वह उच्च वसीय अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। यदि हम सोडियम स्टीयरेट का उदाहरण लें तो यहाँ पर आप उसका सूत्र देख सकते हैं C seventeen H thirty five C O O N A. जब इस साबुन को पानी में डाला जाता है, चूंकि एक लवण है और लवण का गुण होता है कि पानी में डालने पर यह अपने आयनों में विभक्त हो जाता है, तो जैसे ही साबुन को पानी में डाला जाता है यह लवण यानी कि सोडियम स्टीयरेट अपने आयनों धन आयन और ऋण आयन में टूट जाता है। धन आयन के रूप में सोडियम आयन अलग हो जाता है और जो ऋण आयन है यानी कि जो एसीटेट आयन है वह पृथक हो जाता है। अब यहाँ पर जो सोडियम आयन है उसका प्रक्षालन प्रक्रिया में कोई रोल नहीं होता, लेकिन जो पूरा जो प्रक्षालन प्रक्रिया होती है वह यह स्टीयरेट आयनों यानी कि ऋण आयनों पर आधारित होती है।
यदि हम ऋण आयन की अपसंरचना देखें तो आप देखेंगे कि इसके दो भाग हैं। एक भाग है लंबी कार्बन श्रृंखला युक्त जो चैन है, यानी कि जो हाइड्रोकार्बन वाला भाग है, और दूसरा भाग है जो आवेशित भाग है, ध्रुवीय भाग है, यानी कि सी ओ ओ माइनस नेगेटिव वाला भाग है। इसमें से ये जो ध्रुवीय भाग है या जो आवेशित भाग है उसको हेड कहा जाता है, और ये जो लंबी हाइड्रोकार्बन वाली श्रृंखला या कार्बन की श्रृंखला है उससे टेल कहा जाता है। और इस तरह से हम इस, इसे जो हेड भाग है उसको गोले के रूप में दर्शाते हैं और जो हाइड्रोकार्बन की लंबी श्रृंखला है उसे जिगजैग लाइन के द्वारा दर्शाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर इसके दो भाग होते हैं। अब इसमें से जो लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला वाला भाग यानी कि जो टेल वाला भाग होता है वो हाइड्रोकार्बन है और ये तेल स्नेही होता है, यानी कि जो मैल गंदगी वो जो कि प्रायः तैली प्रकृति के होते हैं उनको ये अपने में विलय कर लेता है या उनके साथ ये बंधुता रखता है, उनको आकर्षित करता है। जबकि जो ध्रुवीय भाग है वह जल स्नेही होता है, यानी कि ये जल से बंधुता रखता है। जब साबुन को पानी में डाला जाता है तो ये अपने आयनों में टूट जाते हैं। उस समय ये जो सभी स्टीयरेट आयन या जो ऋण आयन होते हैं वो इस तरह से अरेंज होते हैं कि इन सभी का जो हेड वाला भाग यानी कि जल स्नेही वाला भाग होता है वह नीचे की तरफ होता है और जो टेल वाला भाग होता है वह ऊपर की तरफ होता है। इस तरह से ये आ, साबुन का जल में विलयन बना होता है। लेकिन जैसे ही हम इसमें गंदे कपड़े डालते हैं या जो तेली पदार्थ उसमें डालते हैं, वैसे ही इनका जो अरेंजमेंट है वह बदल जाता है, क्योंकि ये जो हाइड्रोकार्बन वाला सिरा है वो जल स्नेही होता है। तो अब ये अपने जो तेली पदार्थ या तेल की बूंदें होती हैं उनके चारों ओर इस तरह से व्यवस्थित हो जाते हैं कि हाइड्रोकार्बन यानी कि टेल वाला सिरा अंदर की तरफ होता है तथा जो ध्रुवीय सिरा है वह बाहर की तरफ होता है और इस तरह से ये गोलाकार संरचना बना लेते हैं और इस गोलाकार संरचना को हम मिशेल कहते हैं। और एक मिसेल बनने में लगभग स्टेरेट आयनों या फिर ऋण आयनों के या साबुन के लगभग 100 अणुओं की आवश्यकता होती है।
और इसीलिए जब तक मिसेल निर्माण नहीं होगा तब तक साबुन की जो प्रक्षालन प्रक्रिया है वह नहीं हो पाती है। और इसीलिए जब हम साबुन का जलीय विलयन बनाते हैं उस समय उसमें एक निश्चित मात्रा में साबुन होना चाहिए, यानी कि उसकी एक निश्चित सांद्रता होनी चाहिए जिसे हम क्रांतिक सांद्रता कहते हैं। यदि साबुन की सांद्रता क्रांतिक सांद्रता से कम होगी तो मिसेल निर्माण नहीं होगा और मिसेल निर्माण नहीं होगा तो साबुन की जो प्रक्षालन प्रक्रिया है वह नहीं हो पाती। तो इस तरह से एक निश्चित सांद्रता वाले साबुन के विलयन में इस तरह से मिशेल का निर्माण हो जाता है और ये मिशेल क्योंकि सारे ऋण आयनिक होते हैं और इसीलिए एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, पूरे विलयन में फैले हुए होते हैं और इस तरह से ये एक कोलाइड का निर्माण करते हैं। अब जैसे ही जो कपड़े की मैल या गंदगी होती है, तेली भाग होता है, इसको ये इसके अंदर जो वो आ जाती हैं और ये जो मिशेल है उस तैलीय भाग को अपने अंदर आकर्षित कर लेते हैं। और इस तरह से ये जो इसके बाद जब हम कपड़े को, क्योंकि ये तेल को अपने अंदर लिए हुए हैं और इसके बाद जैसे ही हम कपड़े को थोड़ा सा रब करते हैं या रगड़ते हैं वैसे ही ये तेल के अणुओं को अपने साथ लेकर अलग हो जाते हैं। और जैसे फिर हम कपड़े को स्वच्छ जल में रिंस करते हैं तो चूंकि इसका बाहरी वाला शिरा जल स्नेही होता है तो वह जल के साथ बंधुता रखता है, स्नेह रखता है और जल की धारा के साथ बहकर अलग हो जाता है और हमारा कपड़ा स्वच्छ हो जाता है। तो इस तरह से साबुन की प्रक्षालन प्रक्रिया होती है, जो कि मुख्य रूप से साबुन के ऋण आवेशित भाग या ऋण आवेशित आयन पर निर्भर करती है। इस तरह से सोप या कपड़ों की सफाई या फिर शरीर की स्वच्छता की बात होती है तो यहाँ पर सोप का इस्तेमाल या साबुन का इस्तेमाल करके हम इसे साफ कर सकते हैं। लेकिन हमने इसी अध्याय में पढ़ा था कि जो मृदु जल होते हैं वो साबुन के साथ झाग उत्पन्न करते हैं और उसमें प्रक्षालन प्रक्रिया अच्छी तरह से होती है। लेकिन यदि कठोर जल हो तो वो साबुन के साथ झाग उत्पन्न नहीं करते या काफ़ी देर बाद झाग उत्पन्न करते हैं, क्योंकि साबुन में जो उपस्थित सोडियम आयन होते हैं कठोर जल के कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों से रिप्लेस हो जाते हैं। ये जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के वसी अम्ल बनते हैं वो चिकना वाइट पदार्थ होता है जो कि जल में अघुलनशील होता है और इस तरह से हमारी जो पूरी साबुन है वो अवक्षेप के रूप में परिवर्तित हो जाती है, साबुन घुलती चली जाती है, लेकिन वहाँ पर जो प्रक्षालन प्रक्रिया है वो नहीं हो पाती क्योंकि वहाँ पर मिसल फॉर्मेशन भी नहीं होते।
तो ऐसी स्थिति में कठोर जल जो है वह साबुन के साथ झाग नहीं देते। तो इस को दूर करने के लिए क्योंकि कई जगह ऐसा होता है कि वहाँ पर सॉफ्ट वाटर या मृदु जल उपलब्ध ही नहीं होता है। ऐसी स्थिति में जो स्वच्छता है या प्रक्षालन की प्रक्रिया है वह कठोर जल के साथ ही की जाती है। तो इसके लिए हम किसी दूसरे प्रकार के पदार्थ का उपयोग करते हैं और इसे हम कहते हैं अपमार्जक या डिटर्जेंट। आइए अब जानते हैं ये डिटर्जेंट क्या होते हैं और साबुन से ये किस तरह से अलग हैं। तो यहाँ पर जो अपमार्जक होते हैं वह मुख्य रूप से सल्फोनल अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। ये भी लंबी कार्बन श्रृंखला वाले सल्फोनल अम्लों के सोडियम या फिर पोटेशियम लवण होते हैं। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं जैसे कि सोडियम लॉरिल सल्फेट, जिसका सूत्र होता है C twelve H twenty five S O four N A. यदि हम इसकी संरचना देखें तो आप देखेंगे कि इसमें 12 कार्बन की एक लंबी श्रृंखला है और अंतिम कार्बन से ही एक ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और उससे जुड़ा हुआ है S O three N A भाग, यानी कि जो इसका मुख्य भाग है वह है सल्फोनिल भाग समूह इसमें उपस्थित होता है और यह है S O three N A भाग। जबकि साबुन में हमने देखा था कि इसमें जो मुख्य भाग हाइड्रोकार्बन से जुड़ा हुआ भाग होता है वह है सी ओ ओ एन ए भाग। तो यहाँ पर ये जो डिटर्जेंट होते हैं ये कठोर जल के साथ भी झाग उत्पन्न करते हैं, क्योंकि कठोर जल में उपस्थित जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण होते हैं वो इन सोडियम लॉरिल सल्फेट में उपस्थित जो सोडियम आयन है उसको रिप्लेस कर देते हैं और उसके फलस्वरूप जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फोनिक अम्ल बनते हैं वो जल में विलय होते हैं, यानी कि ये अघुलनशील अवक्षेप नहीं बनाते, आसानी से जल में विलय हो जाते हैं और इसलिए प्रक्षालन प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न नहीं करते। और यही कारण है कि जो डिटर्जेंट है वो कठोर जल के साथ भी अच्छी तरह से प्रक्षालन कर पाते हैं। तो इस तरह से आ, हम देखते हैं कि और इसीलिए जो डिटर्जेंट है उनका उपयोग काफ़ी विस्तृत रूप से होता है, अधिक मात्रा में होता है साबुन की तुलना में। तो इस तरह से हम देखें कि साबुन और डिटर्जेंट, सोप एंड डिटर्जेंट दोनों ही रासायनिक रूप से एक दूसरे से भिन्न होते हैं। इनमें भिन्नता कौन-कौन सी है, इस पर एक बार फिर से हम नजर डालते हैं। यहाँ पर यदि हम साबुन कहें तो हमने जैसे कि जाना कि साबुन लंबी श्रृंखला वाले वसी अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं, जबकि जो डिटर्जेंट होते हैं या अपमार्जक होते हैं वो लंबी कार्बन श्रृंखला वाले सल्फोनिल अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं। यदि हम इनके उदाहरण लें तो साबुन का उदाहरण जैसे कि हमने देखा था सोडियम स्टेरेट है या पोटेशियम पॉमिटेट है, जबकि डिटर्जेंट में हम देख सकते हैं जैसे सोडियम लॉरिल सल्फेट है। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि जो साबुन है, हमने देखा कि ये केवल मृदु जल के साथ प्रभावी होते हैं, क्योंकि ये जो कठोर जल के साथ ये प्रभावी नहीं होते हैं, प्रक्षालन प्रक्रिया नहीं दे पाते हैं, क्योंकि कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम के साथ ये अविलेय अवक्षेप बनाते हैं, जिसकी वजह से साबुन घुलती चली जाती है और प्रक्षालन प्रक्रिया नहीं हो पाती। दूसरी ओर जो डिटर्जेंट हैं वो आसानी से कठोर जल में उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम लवणों के साथ इनके जो डिटर्जेंट है उसके सोडियम लवण प्रतिस्थापित हो जाते हैं और ये इन, इनके सल्फोनिल अम्ल बना लेते हैं और ये जो कि जल में घुलनशील होते हैं। इसके अलावा हम ये भी दे, अंतर देखेंगे कि जो साबुन होते हैं वो हाथों के लिए हानिकारक होते हैं, हाथों की जो त्वचा है उसके लिए हानिकारक होते हैं, जबकि अपमार्जक हाथों के लिए हानिकारक नहीं होते, उतने हानिकारक नहीं होते हैं। इसके अलावा यदि हम ऊन या अन्य मटेरियल की बात करें तो उनके लिए भी जो साबुन है उतने प्रभावी नहीं होते, जबकि डिटर्जेंट उनके लिए प्रभावी, उनकी स्वच्छता के लिए, उनके प्रक्षालन के लिए प्रभावी होती हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दोनों में रासायनिक रूप से अंतर भी है और दोनों के गुणों में भी अंतर है। और आप यहाँ पर अंतर देखते हुए समझ रहे होंगे कि डिटर्जेंट ज़्यादा अच्छे प्रक्षाली कारक हैं, यानी कि ज़्यादा अच्छा से प्रक्षालन प्रक्रिया कर सकते हैं और यही कारण है कि इनका विस्तार रूप से उपयोग किया जाता है। लेकिन हम यहाँ पर बताना चाहेंगे कि साबुन और डिटर्जेंट में हालांकि डिटर्जेंट ज़्यादा विस्तार रूप से उपयोग होते हैं, लेकिन इनका एक मुख्य अवगुण है जो कि हमारी पर्यावरण के लिए सही नहीं है। वो ये कि जो साबुन होते हैं उनकी जो कार्बन श्रृंखला या हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला होती है वो सीधी श्रृंखला वाली होती है और इसीलिए जो सीधी श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन होते हैं वो जीवाणुओं के द्वारा आसानी से अपघटित हो जाते हैं, यानी कि जो साबुन होते हैं वो जैव निम्नीकारक होते हैं।
दूसरी ओर जो कुछ विशेष अपमार्जक होते हैं, क्योंकि आजकल सस्ते अपमार्जकों का या सस्ते तेलों का उपयोग अपमार्जक बनाने के लिए हो रहा है, तो ऐसे तेलों में जो हाइड्रोकार्बन उपस्थित होते हैं वो प्रायः शाखित होते हैं और जहां शाखित हाइड्रोकार्बन हैं वो जीवाणुओं के द्वारा आसानी से अपघटित नहीं होते और ऐसी स्थिति में ये जैव निम्नीकारक न होने की वजह से जल स्रोतों के लिए बहुत बड़े प्रदूषक होते हैं। तो इस तरह से हम देखें कि हालांकि जो डिटर्जेंट हैं उनमें काफ़ी अधिक गुण हैं और वो विस्तार रूप से उपयोग में लाए जा सकते हैं, लेकिन इनका उपयोग हमें संतुलित रूप से करना चाहिए, क्योंकि जहां तक ये उपयोगी तो हैं लेकिन पर्यावरण के लिए ये हानिकारक है, जल स्रोतों के लिए हानिकारक है, जल में रहने वाले जीवों के लिए भी हानिकारक है। इसलिए इनका कम से कम या संतुलित उपयोग करना चाहिए।